नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका चैनल Agri Akash पे। किसान भाइयों, अपने थंबनेल में बिल्कुल सही पढ़ा। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फरवरी के महीने में bhindi ki kheti kaise Karen. किसान भाइयों, फरवरी के महीने में भिंडी की खेती करके आप एक बहुत ही अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं, बहुत ही न्यूनतम लागत लगा के। यानी कि इस समय आपका मौसम भी साथ देता है, किस्मत भी साथ देती है और भगवान भी साथ देता है। आपको बहुत ही कम लागत लगा करके आप एक एकड़ की, अगर आप इसकी एक एकड़ में खेती करते हैं तो आप पाँच से छः लाख रुपए की कमाई खूब आसानी से कर सकते हैं। और वो सब आप कैसे कर सकते हैं वो सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं, तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा। साथ ही अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बगल में बने बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहे। चलिए किसान भाइयों शुरू करते हैं। किसान भाइयों, भारत में सबसे ज़्यादा जो भिंडी खेती की जाती है वो उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में की जाती है। अगर आप यहाँ से कहीं से हैं तब तो ये जान लीजिए कि आप पाँच छः से पाँच से छः लाख रुपए बहुत ही आसानी से कमाएंगे। और वो तब आप कमा पाएंगे जब आप मेरी बताई हुई सारी टिप्स को फॉलो करेंगे तब। किसान भाइयों, भिंडी की खेती मुख्य रूप से हरी सब्जी के रूप में की जाती है, लेकिन अब कुछ समय से इसका जो है सूखे फल और छिलके हैं कागज़ उद्योग में रेशा बनाने के लिए भी प्रयोग किए जाते हैं। तो मांग तो इसकी बहुत ज़्यादा है ही। अब हम बात करते हैं इसकी खेती के लिए उन्नत जलवायु की। इसके लिए जो जलवायु की ज़रूरत होती है, इसकी बुआई के लिए जो हमें तापमान चाहिए होता है वो बीस से उनतीस डिग्री सेल्सियस तक का चाहिए होता है। और जब फल तुड़ाई होने, होने लग जाए उस समय जो टेम्परेचर चाहिए किसान भाइयों वह चाहिए पच्चीस से तीस डिग्री सेल्सियस तक का। अब हम बात करते हैं कि हमें इसके लिए कैसी मिट्टी की ज़रूरत होगी। किसान भाइयों, भिंडी की खेती यूँ तो आप हर मिट्टी में कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आप रेतीली और चिकनी मिट्टी जो होती है वो काफ़ी अच्छी मानी जाती है। जैविक पोषक तत्वों से भरपूर वाली मिट्टी में इसमें इससे खेती बहुत ही अच्छे तरीके से हो सकती है। इसकी खेती आप जिस भी मिट्टी में करें, आप ध्यान रखें कि उसमें जल निकास की अच्छी सुविधा हो, पानी भराव ना होता हो। अगर पानी निकालने की सुविधा नहीं है तो आप उस खेत में भिंडी की खेती कतई ना करें। किसान भाइयों, इसके भिंडी की खेती के लिए मिट्टी का जो पीएच मान चाहिए होता है वो आपको छः दशमलव जीरो से लेकर के छः दशमलव सात दशमलव पाँच तक का पीएच मान इसके लिए अच्छा होता है। यानी छः दशमलव से छः से लेकर के सात दशमलव पाँच तक का मिट्टी का पीएच मान इसके लिए अच्छा होता है। और नमक वाली मिट्टी या खारी मिट्टी में इसकी खेती आप कतई नहीं करें, वहाँ पे इसका अच्छा जमाव नहीं होता है। और ये आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि अभी कुछ समय पहले रिसेंटली हमारे एक पुराने व्यूअर उन्होंने कमेंट किया था क्या कि मैं ऊसर वाली भूमि पे भिंडी खेती कर सकता हूँ, तो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि उनके जैसा कई किसान भाइयों का सवाल हो सकता है। तो आप रेतीली जब माफ़ कीजिएगा ऊसर वाली ज़मीन में कभी भी इसकी खेती ना करें। किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं कि हमें खेत की तैयारी कैसे करनी है। किसान भाइयों, पाँच से छः बार हमें खेत की गहरी जुताई कर लेनी चाहिए और आखिरी जुताई के समय हमें उसमें सौ क्विंटल गोबर की खाद आखिरी जुताई के समय मिला देनी चाहिए। किसान भाइयों, आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि मैं आपको जो जानकारी दे रहा हूँ एक एकड़ में दे रहा हूँ और मैं आपको खाद बीज जो सारी जानकारी दूंगा वो एकड़ में ही दूंगा। अगर आप चाहते हैं मैं हेक्टेयर कट्ठे या फिर किसी और तरीके में आपको जानकारी दूं तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, मैं उस पर भी जानकारी देने की कोशिश करूंगा। किसान भाइयों, अब हम लौटते हैं वापस टॉपिक पे। हमें आखिरी जुताई के समय किसान भाइयों उसमें सौ क्विंटल गोबर की खाद डाल देनी चाहिए और हमें उसमें पाटा लगा के छोड़ देना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि हमें उसमें आ, बुआई कैसे करनी है। किसान भाइयों, बुआई हमें जो करनी है, बुआई से पहले हम बात करते हैं कि हमें बीज कितना लेना है और इसकी उपचार कैसे करना है। किसान भाइयों, बीज हमें जो लेने लगना है वो चार से छः किलो पर एकड़ लगेगा। यानी भिंडी की खेती के लिए आपको चार से छः किलो पर एकड़ बीज चाहिए होता है। या चार से छः का जो डिस्टेंस है, ये आप कितनी दूरी पे बुआई करते हैं, किस विधि से करते हैं, मेड़ विधि से करते हैं या फिर क्यारी विधि से करते हैं, किस जगह पे करते हैं, किस मौसम में करते हैं, इस हिसाब से ये अलग-अलग हो सकता है। लेकिन मिनिमम जो होगा वो चार किलो होगा, अधिकतम जो होगा छः किलो होगा, इससे आगे नहीं होगा। किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं कि आ, हमें बीज का उपचार कैसे करना है और बीज का उपचार करना ही क्यों है, ये भी तो जानते हैं। किसान भाइयों, हमें बीज का उपचार करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम बीज का उपचार नहीं करेंगे तो हमारी खड़ी फसल पे बहुत तरह के रोग लगेंगे, परेशानियां लगेंगी, जिससे कि अगर हम फ्री होना चाहते हैं तो हमें उसमें जो है कि भिंडी के जो बीज हैं उनको हमें शोधित कर ही लेना चाहिए। भिंडी का बीज हमें शोधित कैसे करना है वो जानकारी मैं आपको दे देता हूँ। किसान भाइयों, हमें पहले ये देखना है कि हमारा जो भिंडी का बीज है वो कितने लीटर पानी में भीग जाएगा। जितने लीटर पानी में हमारा भिंडी का बीज भीग जाए, हमें प्रति लीटर के हिसाब से दो ग्राम कार्बेंडाजिम डाल करके उस जो है पानी में हमें भिंडी के बीजों को भिगो देना है छः घंटे के लिए। छः घंटे के बाद हम उन बीजों को निकाल लेंगे और उनको छाँव में सुखाएंगे। ध्यान रखने वाली बात यह है कि हमें उसे धूप में नहीं सुखाना है, हमें उसे छाँव में सुखाना है और छाँव में हमें सुखाने के बाद तुरंत हमें उसकी बुआई कर देनी है। अब हम बात करते हैं कि हमें लाइन से लाइन की दूरी क्या रखनी है, पौधे से पौधे की दूरी क्या रखनी है। लाइन से लाइन की दूरी हम जो रखेंगे वो पैंतालीस सेंटीमीटर रखेंगे और जो पौधे से पौधे की दूरी रखेंगे वो हम पंद्रह से बीस सेंटीमीटर की रखेंगे। और भी किसान भाई यह बात के ध्यान दें कि हम जो है वो एक से दो सेंटीमीटर की गहराई में बीज को बोएंगे और गड्ढा खोद के। ऐसा नहीं है कि आप वैसी छिटाई कर देंगे। ध्यान रखें, आप चाहे खुरपी से बोएं, चाहे मशीन से बोएं, चाहे जैसे बोएं, एक से दो सेंटीमीटर की गहराई में ही आप बीज को बोएं।
किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं कि इसमें हमें खाद क्या डालनी है। किसान भाइयों, हमें इसमें प्रति एकड़ में अस्सी किलो यूरिया, बीस से पच्चीस किलो एसएसपी यानी सिंगल सुपर फॉस्फेट और पंद्रह से बीस किलो एमओपी पोटास, जिसको म्यूरेट ऑफ पोटास भी कहते हैं, ये सब भी हमें आखिरी जुताई के समय खेत में मिला देने चाहिए। अब हम आखिरी टॉपिक को कवर करेंगे, क्योंकि वीडियो लंबा ना हो इसलिए आखिरी टॉपिक कवर करके मैं इस वीडियो को अंत करूँगा। किसान भाइयों, और अच्छी पैदावार के लिए हमें बुआई के 10 से 15 दिन के बाद उन्नीस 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 नामक एनपीके का चार से पाँच ग्राम पर लीटर पानी में घोल करके स्प्रे कर दें। इससे जो हमारा पौधा है वो काफ़ी तेज़ी से विकास करता है और उसमें सारे पोषक तत्व मिल जाते हैं और बहुत ही जल्दी वो बड़ा हो जाता है और अच्छा फल देने लगता है और उसमें कोई रोग और परेशानियां भी उस सबसे नहीं आती हैं। और अब हम बात करते हैं कि हमें उसके बाद उसमें क्या करना है। जब हमारा पौधे में फूल आने वाले हों, यानी जब हमें लगे कि हमारे पौधे में फूल आएंगे, उस समय हमें उसमें जीरो बावन चौंतीस का एक स्प्रे कर देना चाहिए और एक स्प्रे हमें उसका तब करना चाहिए जब उसमें फल आ गए हों। इससे क्या होगा कि आपका पौधा लगातार फूल आते रहेंगे और लगातार फल बनते रहेंगे। किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक करें, साथ ही अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बगल में बने बेल के आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। भिंडी की फसल पे अगर आप और सारी जानकारी लेना चाहते हैं तो आपको ऊपर आई बटन, नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा, वहां से भी जा कर के आप भिंडी की खेती की और सारी जानकारी ले सकते हैं। तो मिलते हैं किसी एक और वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए agriakash. वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।